नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कक्षा 12 सामान्य हिंदी एवं साहित्यिक हिंदी वर्ग के सभी विद्यार्थियों के लिए sanskrit digdarshika खंड से जातक कथा का हिंदी अनुवाद लेकर आया हूं। दोस्तों, यह पाठ परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जातक कथा, जातक मतलब जन्म लेने वाले की, कथा मतलब कहानी। तो पहला है उलुक जातकम, यानी उल्लू जातक की कहानी। उलुक मतलब होता है उल्लू, तो उलुक जातकम का नायक उल्लू है। तो आइए शुरू करते हैं। अतीते प्रथम कल्पे जनाः एकम अभिरूपम सौभाग्य प्राप्तम सर्व आकार परिपूर्णम पुरुषम राजानाम अकुर्वन। एक एक शब्दों का अर्थ जानिएगा। अतीते, अतीते मतलब बीते, प्रथम कल्पे प्रथम कल्प में, जनाः लोगों ने, एकम अभिरूपम एक सुंदर, सौभाग्य प्राप्तम सौभाग्यशाली, सर्व आकार परिपूर्णम सभी आकार से परिपूर्ण, पुरुषम पुरुष को, राजानाम राजा, अकुर्वन किया या राजा बनाया। एक बार फिर से देख लीजिएगा। अतीते प्रथम कल्पे जना, बीते प्रथम कल्प में लोगों ने एक सुंदर सौभाग्यशाली सर्व आकार से परिपूर्ण पुरुष को राजा बनाया। चतुष्पदा, चतुष्पदा का मतलब दोस्तों चौपाए, चौपाए मतलब चार पैरों वाले यानी पशु। चतुष्पदा अपि चौपायों ने भी या पशुओं ने भी, सनिपत्य, सनिपत्य का मतलब इकट्ठे होकर, एकम सिंहम एक सिंह को, राजानाम कुर्वन राजा बनाया। चतुष्पदा अपि सनिपत्य एकम सिंहम राजा नाम कुर्वन, चौपायों ने भी या पशुओं ने भी इकट्ठे होकर एक सिंह को राजा बनाया। ततः शकुनिगणः, ततः तब, शकुनिगणः, शकुनी का मतलब होता है पक्षी, तब पक्षीगण हिमवत प्रदेशे हिमालय प्रदेश के एकस्मिन पाषाणे एक पत्थर पर सनिपत्य यानी इकट्ठे होकर, तब पक्षीगण हिमालय प्रदेश के एकस्मिन पाषाणे सनिपत्य एक पत्थर पर इकट्ठे होकर। मनुष्येषु राजा प्रज्ञायते, मनुष्येषु मनुष्यों में राजा प्रज्ञायते राजा माना जाता है, तथा चतुष्पदेषु च और चौपायों में भी पशुओं में भी। एक बार इसको फिर से समझ लीजिए।
तब पक्षीगण हिमालय प्रदेश के एक पाषाण पर इकट्ठे होकर मनुष्यों में राजा माना जाता है तथा चौपायों में भी। अस्माकं पुनरंतरे राजा नास्ति, अस्माकं हमारे, पुनरंतरे बीच राजा नास्ति राजा नहीं है, हमारे बीच राजा नहीं है। अराजको वासो नाम न वर्तते, अराजको मतलब बिना राजा के, वासो नाम न वर्तते बिना राजा के वास नहीं किया जा सकता। एको राजस्थाने स्थापयितव्यः इति उक्तवन्तः, एको एक को राजस्थाने राजा के स्थान पर स्थापितव्यः स्थापित करना चाहिए, इति उक्तवन्तः ऐसा कहा। अथ ते तब वे परस्परम अवलोकयन्तः, परस्परम अवलोकयन्तः यानी परस्पर एक दूसरे को देखते हुए, तब वे एक दूसरे को देखते हुए एकम उलूकम एक उल्लू को दृष्ट्वा देखकर अयम यह नो हमें रोचते अच्छा लगता है इत्यवोचन ऐसा कहा। अथ ते परस्परम अवलोकयन्तः तब वे एक दूसरे को देखते हुए एकम उलूकम दृष्ट्वा एक उल्लू को देखकर अयम न रोचते यह मुझे अच्छा लगता है इत्यवोचन ऐसा कहा। अब एक बार आप समेकित हिंदी अनुवाद देख लीजिए। बीते प्रथम कल्प में लोगों ने एक सुंदर सौभाग्यशाली सभी आकार से परिपूर्ण पुरुष को राजा बनाया। चौपायों ने भी इकट्ठे होकर एक सिंह को राजा बनाया। तब पक्षीगण हिमालय प्रदेश के एक पत्थर पर इकट्ठे होकर मनुष्यों में राजा माना जाता है तथा चौपायों में भी हमारे बीच राजा नहीं है। बिना राजा के वास नहीं किया जा सकता है, एक को राजा के स्थान पर स्थापित करना चाहिए ऐसा कहा। तब वे परस्पर या एक दूसरे को देखते हुए एक उल्लू को देखकर अयम न रोचते इत्यवचन यह मुझे अच्छा लगता है ऐसा कहा। आगे देखिए। अथेकः शकुनी तब एक पक्षी, शकुनी मतलब पक्षी, सर्वेषाम सभी के मध्यादास्य ग्रहणार्थम सभी के मध्य आशय ग्रहणार्थम ग्रहण करने के लिए। अथेक शकुनि सर्वेषाम मध्य आदस्य ग्रहणार्थम तभी एक पक्षी सभी के बीच मत को जानने के लिए त्रिकृतवः तीन बार अस्त्रवायत सुनाया।
तब एक पक्षी सभी के बीच मत को जानने के लिए तीन बार सुनाया उल्लू का नाम लेकर। ततः एकः काकः, तब एक कौवा उत्थाय उठकर तिष्ठ तावत बैठ जाओ। तब एक कौवा उठकर क्या कहा? बैठ जाओ। अस्य इसका एत अस्मिन इस राज्याभिषेक काले राज्य अभिषेक के समय एव रूपम मुखम मुख इस इस तरह का है। एव रूपम मुखम मुख ऐसा है। क्रुद्धस्य च कीदृशं भविष्यति क्रुद्धस्य च तो क्रोध में होने पर कीदृशं भविष्यति कैसा होगा। इसको फिर समझिएगा। तब एक कौवा तब एक पक्षी सभी के बीच ती मत को जानने के लिए तीन बार सुनाया कि कितने लोग इस पक्ष में हैं कि उल्लू को राजा बना दिया जाए। तब एक पक्षी सभी के बीच मत को जानने के लिए तीन बार सुनाया। तब एक कौवा उठकर बैठ जाओ, इसका इस राज्याभिषेक के समय मुख ऐसा है, क्रुद्धस्य च कीदृशं भवति तो क्रोध में होने पर कैसा होगा। अननेन ही क्रुद्धेन अवलोकित अवलोकितः इसको क्रोध में अवलिखतः देखते ही, इसको क्रोध में देखते ही वयम हम तप्त कटाहे गर्म कड़ाही में प्रक्षिप्तस्त तिलः पड़े हुए तिल के समान इव इव तत्र तत्रैव यहाँ वहाँ दट्श्यामः भून जाएंगे। फिर से समझिएगा, हम इसके हम अनेन ही क्रोधेन अवलोकिता इसको क्रोध में देखकर वयम हम गर्म कड़ाही में पड़े तिल के समान यहाँ वहाँ जल भुन जाएंगे। ईदृशो राजा मह्यम न रोचते, ईदृशो ऐसा राजा राजा मह्यम मुझे न रोचते अच्छा नहीं लगता इत्याह ऐसा कहा। अब इस पैराग्राफ को भी एक बार एक साथ समझ लीजिए। फिर एक पक्षी सभी के बीच मत को जानने के लिए तीन बार सुनाया। तब एक कौवा उठकर बैठ जाओ, इसका इस राज्याभिषेक के समय मुख ऐसा है तो क्रोध में होने पर कैसा होगा। इसे क्रोध में देखकर हम गर्म कड़ाही में पड़े तिल के समान यहाँ वहाँ भुन जाएंगे, ऐसा राजा मुझे अच्छा नहीं लगता इत्याह ऐसा कहा। फिर देखिए, न मा रोचते भद्रम वह उलुकस्याभिषेचनम, न में रोचते यानी मुझे अच्छा नहीं लगता, भद्रम भद्रम मतलब कल्याणकारी, उलुकस्य उल्लू का अभिषेचनम यानी राज्याभिषेक।
न रोचते भद्रम वह उल्लुकस्याभिषेकम, मुझे इस उल्लू का राज्याभिषेक अच्छा नहीं लगता। अक्रुधस्य मुखम पश्य, अक्रुधस्य यानी क्रोध रहित, बिना क्रोध के, मुखम पश्य मुख को देखो, इसके क्रोध रहित मुख को देखो। कथम क्रुधो भविष्यति, कथम कैसा क्रुधो क्रोध में होने पर भविष्यति होगा। एक बार एक साथ समझ लीजिए। मुझे इस उल्लू का राज्याभिषेक अच्छा नहीं लगता, इसके अक्रुद्ध मुख को देखो, क्रोध होने पर कैसा होगा। सह एवं उक्त्वा, सह वह एवं उक्त्वा ऐसा कहते हुए, मह्यम न रोचते मुझे अच्छा नहीं लगता, मह्यम न रोचते मुझे अच्छा नहीं लगता। इति बिरुवन आकाशे उदपतत, चिल्लाते हुए आकाशे मतलब आकाश में, उदपतत मतलब उड़ गया। सह एवं उक्त्वा वह ऐसा कहते हुए मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे अच्छा नहीं लगता, चिल्लाते हुए आकाश में उड़ गया। उलूको अपि उल्लू भी उत्थाय उठकर एन मनम धावत उसका पीछा किया, उल्लू भी उठकर उसका पीछा किया। तत् आरभ्य तब से लेकर तो वे दोनों अन्योन्य वैरिणः एक दूसरे के शत्रु जातो हो गए। तब से लेकर वे दोनों एक दूसरे के शत्रु हो गए। शकुनेह पक्षी अपि भी स्वर्णहंसम स्वर्णहंस को राजानाम कृत्वा राजा बनाकर आगमन चल दिए। समझ गए होंगे दोस्तों। यह था उलूक जातकम। अब इसका जो दूसरा पार्ट है नृत्य जातकम, इसको भी देख लीजिए। नृत्य जातकम का कहानी का आधार नृत्य है। नृत्य को आधार मानकर यह जातक कथा लिखा गया है, इसीलिए इसका नाम है नृत्य जातकम। तो देखिए, अतीते प्रथम कल्पे, बीते प्रथम कल्प में चतुष्पदाः चौपायों ने यानी पशुओं ने सिंहम राजानाम कुर्वन् सिंह को राजा बनाया। अतीते प्रथम कल्पे चतुष्पदा सिंहम राजानाम कुर्वन्, बीते प्रथम कल्प में चौपायों ने सिंह को राजा बनाया। मत्स्या आनंद मत्स्यम, मत्स्या मछलियों ने आनंद मत्स्यम आनंद मछली को, शकुन्यः पक्षियों ने सुवर्णहंसम सुवर्ण हंस को। एक बार फिर से इतना देख लीजिए। बीते प्रथम कल्प में पशुओं ने सिंह को राजा बनाया, मत्स्या आनंद मत्स्यम मछलियों ने आनंद मछली को, शकुन्यः सुवर्णहंसम और पक्षियों ने सुवर्ण हंस को। तस्य पुनः फिर उस सुवर्ण राजहंसस्य सुवर्ण राजहंस की दुहिता यानी पुत्री उस सुवर्ण राजहंस की दुहिता यानी पुत्री हंस पोतिका अतीव बहुत रूपवती आसीत, बहुत सुंदर थी। फिर से समझिए, बीते प्रथम कल्प में चौपायों ने सिंह को राजा बनाया, मछलियों ने आनंद मछली को, पक्षियों ने सुवर्ण हंस को। उस सुवर्ण राजहंस की पुत्री हंस पोतिका अतीव रूपवती आसीत, हंस पोतिका बहुत ही रूपवती थी, सुंदर थी। स तस्य वरम दात, स वह तस्य उसे वरम दात यानी वर दिया, वह उसे वर दिया, यत की सा वह, वह ये देखिए सा स्त्रीलिंग के लिए है। स तस्य वरम दात वह उसे वर दिया, यत की सा वह आत्मन चित्तरुचितम, आत्मन का मतलब अपने, चित्तरुचितम यानी मनपसंद, स्वामिनम स्वामी का, वृणयात इति चुनाव करे, ऐसा, इति मतलब ऐसा। फिर से समझ लीजिए, उस सुवर्ण राजहंस की पुत्री हंस पोतिका बहुत ही सुंदर थी। वह उसे वर दिया कि वह अपने आत्मन चित्तरुचितम यानी मनपसंद स्वामिनम वृणयातु इति स्वामी का चुनाव करे ऐसा। हंसराज तस्य वरम दत्वा, हंसराज तस्य उसे वरम दत्वा वर देकर, हंसराज उसे वर देकर, हंसराज तस्य वरम दत्वा हंसराज उसे वर देकर, हिमवती हिमालय में शकुनी संघे यानी पक्षियों के समूह में सन्न्यपतत उतरा। हंसराज उसे वर देकर हिमालय में पक्षियों के समूह में उतरा। अब देखिए, नाना प्रकार हंस मयूर आदयः शकुनिगणः, नाना प्रकार अनेक प्रकार के, हंस मयूर आदयः हंस मयूर आदि, शकुनिगणः यानी पक्षीगण, अनेक प्रकार के हंस मयूर आदि पक्षीगण, समागत्य आकर, एकस्मिन एक, महती विशाल, पाषाण तले पत्थर पर सन्न्यपतन उतर गए। फिर समझ लीजिए, नाना प्रकार के हंस मयूर आदि पक्षीगण एक आकर एक विशाल पत्थर पर उतर गए। हंसराज हंसराजः आत्मनः अपने चित्तरुचितम मनपसंद स्वामिकम स्वामी का आगत्य आकर वृणुयात चुनाव करे इति ऐसा दुहितरम पुत्री को आदिदेश आदेश दिया। फिर से समझिएगा, नाना प्रकार के हंस मयूर आदि पक्षीगण आकर एक विशाल पत्थर पर उतर गए। हंसराज अपने मनपसंद स्वामी का कर चुनाव करे इति दुहितरम आदिशः, ऐसा पुत्री को आदेश दिया। सा शकुनी संगे अवलोकयन्ती, सा वह शकुन संघे पक्षियों के समूह को अवलोकयन्ती देखते हुए, मणिवर्ण ग्रीवम मणि के समान वर्ण रंग वाले, मणि के समान गर्दन वाले, मणिवर्ण ग्रीवम मणि के समान वर्ण, मणि के समान रंग वाले, इसको कह लीजिए मणिवर्ण ग्रीवम, यानी ऐसा गर्दन जिसका रंग कैसा हो, मणिवर्ण, मणि के समान हो, यानी मणि के समान गर्दन वाले। चित्र प्रेक्षणम, चित्र प्रेक्षण नाम है, समझिएगा यहाँ पर फिर से। सा शकुनी संघे अवलोकयंती, वह पक्षियों के समूह को देखते हुए, मणिवर्ण गिरवम मणि के समान वर्ण वाल गर्दन वाले, चित्र प्रेक्षणम चित्र प्रेक्षण मयूरम मयूर को दृष्टवा देखकर, अयम यह में मेरा स्वामी को स्वामी भवतु बने इत्यभासत, ऐसा बोली। वह पक्षियों के समूह को देखते हुए मणिवर्ण के समान गर्दन वाले चित्र प्रेक्षण मयूर को देखकर यह मेरा स्वामी हो इत्यभासत, ऐसा बोली। मयूरः मयूर, अद्यापि आज भी तावन में तुम बलम न पश्यसि, बल को नहीं देखती हो। मयूर अद्यापि तावन में बलम न पश्यसि, मयूर क्या बोला, आज भी तुम बल को नहीं देखती हो, मेरे बल को नहीं देखती। इति ऐसा कहते हुए, अति गर्वेण बड़े गर्व से, लज्जनाच त्यक्त्वा लज्जा को त्याग कर, ताव अनमहतः उस विशाल शकुनी संघस्य पक्षियों के समूह में के मध्य बीच पक्षों यानी पंखों को प्रसार्य फैलाकर नर्तिम नर्तित आरब्धवान यानी नृत्य करना आरब्धवान आरंभ कर दिया। नृत्यन नृत्य करते हुए चा प्रतिच्छिन्नो अभूत और नृत्य करते हुए नग्न हो गया। यहाँ पर फिर से देखिएगा, मयूर आज भी तुम मेरे बल को नहीं देखती, ऐसा बड़े गर्व से लज्जा को त्याग कर उस विशाल पक्षियों के समूह में, पक्षियों के समूह के बीच पंखों को फैलाकर नर्तित आरब्धवन नृत्य करना आरंभ कर दिया। नृत्यंच प्रतिच्छिन्नो अभूत और नृत्य करते हुए नग्न हो गया।
स्वर्णराजहंस, स्वर्णराजहंस लज्जितः लज्जित हो गया, स्वर्णराजहंस लज्जित हो गया। अस्य नेव ही, अस्य इसके अंदर नम नहीं है, ही यही मतलब शर्म, अस्य नेव ही इसके अंदर शर्म नहीं है, अस्ति मतलब है, अस्य नेव ही अस्ति इसके अंदर शर्म नहीं है। न बहणाम समुत्थाने लज्जा, न पंखों को समुत्थाने फैलाने में लज्जा, लज्जा है। नास में गत त्रपाय इसके अंदर शर्म नहीं है। स्वदुहितरम अपने पुत्री को ना अस्मे दास्यामि इसे नहीं दूंगा, इत्यकथयत ऐसा कहता है। इसको आप फिर समझ लीजिए। मयूर आज भी तुम मेरे बल को नहीं देखती, बड़े गर्व से लज्जा को त्याग कर उस विशाल पक्षियों के समूह में के बीच पंखों को फैलाकर नृत्य करना आरंभ कर दिया और नृत्य करते हुए नग्न हो गया। सुवर्ण राजहंस लज्जित होकर इसके अंदर न ही शर्म है और न पंख फैलाने में लज्जा। मैं इस लज्जाहीन को गत त्रपा ना असमे गत त्रपाय, मैं इस लज्जाहीन को स्वदुहितरम दास्यामि। देखिए यहाँ क्या है, ना मतलब नहीं, असमे मतलब इस, गत त्रपाय यानी लज्जाहीन को स्वदुहितराम दास्यामि, मैं इस लज्जाहीन को अपनी पुत्री नहीं दूंगा, इत्यकथयत ऐसा कहता है। हंसराज तदेव, हंसराज तभी, परिस परिसन्न मध्य यानी सभा के मध्य में, आत्मनः अपनी, अपने भागिन्याय भगिने हंसपोतकाय हंसपोत को दुहितरम अदादत पुत्री दे दिया। हंसराज तभी सभा के मध्य में अपने भगिने हंसपोत को दुहितरम अदात पुत्री दे दिया। मयूरो हंसपोतिकाम प्राप्य, मयूर भी हंसपोतिका को प्राप्त न करने से लज्जितः लज्जित होकर तस्मात् स्थानात् उस स्थान से पलायितः पलायन कर गया, भाग गया। हंसराजोऽपि हंसराज भी हृष्ट मानसः प्रसन्न मन से स्वगृहम अगच्छत अपने घर चल दिया। एक बार फिर से देख लीजिए। हंसराज तभी परिसभा के मध्य में अपने भगिने हंसपोत को पुत्री दे दिया। मयूर हंसपोत को हंसपोतिका को प्राप्त न करने के कारण लज्जित होकर उस स्थान से भाग गया। हंसराज भी प्रसन्न मन से स्वगृहम अगच्छत अपने घर को चल दिया। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।